देखिए, आपको समझना चाहिए, यंत्र शब्द का आपके लिए क्या अर्थ है? यंत्र, एक मशीन, ये एक मशीन या एक आउजार है, आउजारों की शक्ती नहीं, इनसान को इस धर्ती पर सबसे शक्तशाली बनाया है, अगर हमें आउजारों का इस्तिमाल करना ना आता, तो शायद चीटियों का एक जुंड हमारे उपर हावी हो जाता, ये एक सच्चाई ह अगर आपको आउजारों का इस्तिमाल करना ना आता हो, तो बागों की जरूरत ही नहीं है, उनकी आज सुरक्षा करनी पड़ रही है, क्योंकि इनसान आउजारों का इस्तिमाल कर सकते हैं, लोगों के मन में हमेशा यही कल्पना होती है, कि बाग मतलब काम खत्म, पर बाग लोगों को इनकमजोर इनसानों से बचाना पड़ रहे, क्योंकि हम आउजारों का इस्तिमाल कर सकते हैं, बाग आउजार का इस्तिमाल नहीं कर सकता, या फिर इस्तिमाल करना नहीं जानता, तो हमारे बनाये गए आउजारों और मशीनों ने, हमें वो बनाया है, जो हम हैं, औ क्योंकि मैं बात कर सकता हूँ, तो एक माइक्रोफोन है, एक टेलिफोन है, क्योंकि हम देख सकते हैं, तो एक माइक्रोस्कोप है, एक दूरबीन है, क्योंकि हम चल सकते हैं, तो हमने साइकल और दूसरे तरह की चलने वाली चीजे बनाई, मान लीजे हम पेड़ों की तरह बने होते एक ही जगा जमे होते तो क्या हम साइकल बनाते? मैं पूछ रहा हूँ हमने जो भी किया है हर एक औजार और मशीन जो हमने बनाई है वो सिर्फ उसका एक विस्तार है जो हम पहले से ही कर सकते हैं जो आप यहां से नहीं देख सकते वो आप दूरबीन के त्वारा देख सकते हैं बहुत दूर तक एक औजार के बिना आप ऐसा नहीं कर पाते आप जिन देवी की बात कर रहे हैं उन्हें या ध्यान लिंक को जब मैं एक औजार कहता हूँ तो देवी भक्त कहेंगे सद्गुरु ऐसा मत कहिए देवी हमारी मा से भी बढ़कर है आप उन्हें औजार नहीं कह सकते मैंने का ठीक है आपको ऐसी परिशानी है आप आश्रम आईए तीन दिन यहां रुकिए मैं आपको पाइपलाइन ठीक करने का काम दूँगा पाने, चर्खी, वगरा नहीं दूँगा आप अपने हाथों और अपने दातों का इस्तिमाल कीजिए तीन दिन में आप अपने आधे दात और उंगलियां खो देंगे तीन दिनों के बाद मेरे पास आईए मैं आपको स्पैनर दूँगा आप उस्पैनर की पूजा करेंगे या नहीं एक औजार की यही शक्ती है तो आपको यह समझने की जरूरत है कि यह भगवान रहिद देश है लेकिन हमारे हाँ तीन करोड तीस लाख देवी देवता हैं क्योंकि हम भगवान को बनाने की तकनीक जानते हैं हमने ऐसे ओर्जा रूप बनाने शुरू किये जो एक खास तरीके से काम करते हैं और हम ऐसे ओर्जा रूप बना सकते हैं जो आपको एक व्यक्ति के रूप में पहचान सकते हैं हम सामान्य रूप बना सकते हैं, जो सभी के लिए फाइदेमंद हो, या हमें खास रूप बना सकते हैं, जो आपको एक व्यक्ति के रूप में पहचान सकें. आपने कुल देवताओं के बारे में सुना, इसका मतलब है, उन्हें इस तरह तयार किया गया है, कि वो आपके वंश को पहचानेंगे, और आपके लिए सिर्फ तभी कारगर होंगे, जब आप उस वंश के होंगे, अगर आप कोई और हैं, तो ये आपके लिए कारगर नहीं हो होंगे, हम पूरी तरह उलज गए हैं, और हम इसे अप ठीक से नहीं समझते, इसे आजकल ठीक से किया नहीं जाता, वो अलग बात है, पर मूल रूप से हम उन्हें बना सकते हैं, अरे ये असली अंदभक्ती लगती है, देखिए, इस देश में कितनी ही चीज़ें हो चुकी हैं, लेकिन जब तक पर्ष्चम उन्हें मानेता नहीं देता, उन्हें सच नहीं माने जाता, है न, क्या आपने रामानुजम के बारे में सुना हैं, रामानुजम ने सौ साल से थोड़ा पहले गणित के सिध्धान्थ लिखे थे, कोई भी पता नहीं लगा सका कि वो क्या है 2010 में उन्हें पता चला कि उनके द्वारा लिखे गए कुछ सिध्धान्थ, बलैक होल्स के बारे में समझाते हैं, जब 1910 या 1908 में उन्होंने ये लिखे थे, तो वैग्यानिकों के बीच बलैक होल का कोई विचारी नहीं था, पर उन्होंने बलैक होल्स पर सिध्धान्थ था, वो अपने बिस्तर पर बैठे थे, यहां तक कि उनकी मृत्यु श्या पर भी उनसे सिर्फ गनित बाहर आती रही, लोगों ने पूछा ये कहां से आ रहा है, उन्होंने का मेरी देवी, मैं बस देवी से प्रार्थना करता हूं और ये ग्यान मुझे मिलने लगता है, अग को ये खास खिड़की खोल सकते हैं और विभिन आयामों में ब्रह्मान तक पहुँच सकते हैं, तो जीवन के अलग-अलग पहलूँ के लिए, हमने अलग-अलग तरह के ओजार या मशीने बनाई हैं, इसलिए भारत में सभी देवताओं को यंत्र भी कहा जाता है, लेकिन फ जरूरी विज्ञान के बिना अपनी खुद की चीज़े बनानी शुरू करती, इसलिए भक्ती आंदोलन की वज़े से सब बहुत अस्त व्यस्त हो गया, क्योंकि ये एक अलग तरह का आंदोलन था, वरना ये पूरी प्रक्रिया एक बहुती गहरा विज्ञान है, सिर्फ अभी नहीं, हजारों लोग हैं, जिनके घरों और कार्यालयों में अविग्ना यंत्र है, अगर आप उनकी कहानिया सुनेंगे, तो आप विश्वास नहीं करेंगे, जो चीज़ें उनके साथ हो रही हैं, क्योंकि ये एक शक्तिशाली उपकरण है, आपको बस इसका उप्यो सबसे अच्छी चीज़ आप ये कर सकते हैं, कि आप खुद को वैसा बना लें, पर इसके लिए थोड़ा काम करना पड़ेगा, अगर आप काम करने को तयार हैं, तो हम आपकी प्राण प्रतिष्ठा कर सकते हैं, मैं आपको एक जीवित चलता फिरता मंदिर बना सकता हूँ, अगर आप चाहें, एक जीवित इंसान की प्राण प्रतिष्ठा करना सबसे आसान है, लेकिन मनुष्यों के साथ समस्या ये है कि वो हर दो मिनिट में यू टर्न ले लेते हैं, इसलिए हम पत्थर और दूसरी चीज़ों को चुन रहे हैं, जो आपसे ज्यादा भरोसे मंद ह झाल